हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए स्किन डिजीज़ में क्या पथ्य क्या अपथ्य होता है, यानी क्या आपको परहेज़ करना है, क्या आपको खाना है, ये सारी बातें आज मैं आपको डिटेल्स से बताऊंगा। क्योंकि स्किन डिजीज़ में चाहे वो psoriasis हो, अर्टिकेरिया हो, या ईचिंग समस्या हो, मुहासे हों, या कोई दाद हो, fungal infection हो, या अदर कोई skin infection की समस्या हो, तो सबसे पहले इसमें परहेज़ बहुत ज़रूरी है। कोई भी बीमारी हो आपको, छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी बीमारी, क्योंकि उसमें जब तक आप परहेज़ नहीं करोगे कोई आपको लाभ मिलने वाला नहीं है। तो आज मैं आपको सारी बातें डिटेल्स से बात करूंगा और पूरा एक डाइट चार्ट बताऊंगा आपको क्या खाना है क्या नहीं खाना है। तो देखिए, सबसे पहले जब भी आपको स्किन की बीमारियां बनती हैं तो आप यही पता नहीं कर पाते हैं कि हमें क्या चीज़ नुकसान कर रही है, क्या हमें फ़ायदा कर रही है और क्या चीज़ खाने से हमें रोग बढ़ रहा है। आप सोचते हैं कि दवाइयाँ खाने से हमें लाभ तो हुआ, हम ठीक भी हो गए, लेकिन पता नहीं हमने क्या ऐसी गलती कर दी, दोबारा हमें ये बीमारी शुरू हो गई स्किन की। तो क्योंकि जो पेशेंट नए होते हैं उनको बहुत ज़्यादा समय लग जाता है ये जानकारी लेने में कि हमें क्या चीज़ नुकसान करती है, चाहे वो नए हों या पुराने पेशेंट हों, वो पता नहीं कर पाते हैं हमें क्या-क्या चीज़ें इसमें नुकसान और फ़ायदा करती हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो स्किन के मरीज़ हैं उनको सबसे पहले तो जितने भी दूध वाले फूड आइटम हैं, जितने मिल्क वाले हैं, जो दूध से जो चीज़ें बनाई जाती हैं, चाहे वो दूध हो, मक्खन हो, घी हो, छाछ हो, दही हो, इन सभी चीज़ों से दूर रहना है। अब आप सोचोगे जी हम, हम तो दूध पहले से ही पीते आ रहे हैं, तो ये क्या आप नया बता रहे हैं। तो देखिए, दूध आपने पहले से कोई भी चीज़ खाते आ रहे हैं तो पहले आपको नुकसान नहीं कर रही थी, लेकिन जब आपको बीमारी बन गई है स्किन की तो उसमें दूध आपका जहर का काम करता है, क्योंकि दूध आपको डाइजेस्ट नहीं हो पाता है और दूध हजम करने में काफ़ी ज़्यादा आपको एंजाइम्स को मेहनत करनी पड़ती है और इससे भी आपका पित्त बढ़ जाता है। और जब जब आपके बॉडी में बाइल जूस बढ़ेगा, स्किन की बीमारियां आपको बढ़ जाती हैं और ठीक कभी नहीं हो पाती हैं। तो जितने भी दूध वाले आइटम हैं इनसे आपको avoid करना है, पहली बात। दूसरा, हम बात करते हैं दालों में। दालों में आपकी चाहे वो मसूर की दाल हो गई या उड़द की दाल हो गई या राजमा या छोले, मटर, चना, ये सारी दालों को आपको नहीं खाना है। दालों में केवल आपको मूंग की दाल खाना है। अब आप सोचोगे जब आपने इतने आइटम सारे दालों में बंद करा दिए तो हमें इनका रीज़न तो बताइए। देखिए, उड़द की दाल के बारे में सभी पता है कि वो कॉन्स्टिपेशन बनाती है और ये वात रोग आपके बॉडी में ज़्यादा बढ़ा देती है। और जब जब आप उड़द की दाल का प्रयोग करेंगे आपके बॉडी में टॉक्सिन्स की मात्रा बढ़ेगी और कॉन्स्टिपेशन भी बढ़ेगा आपके बॉडी में। दूसरा, मसूर की दाल बहुत ज़्यादा गर्म होती है, इसका सेवन करोगे आपके बॉडी में तो बहुत ज़्यादा पित्त बढ़ेगा और जब पित्त लेवल ज़्यादा बढ़ेगा तो आपकी स्किन की बीमारियां दोबारा ये बढ़ जाएंगी।
चना हो गया या चना से जो बेसन बनता है या मटर से जो बेसन बनता है, ये आपको वो भी प्रयोग नहीं करना है, क्योंकि जब जब आप चना खाते हो, चना वाला बेसन खाते हो या मटर मटर का बेसन खाते हो, इनसे भी काफ़ी ज़्यादा बीमारियाँ आपकी स्किन की बढ़ जाती हैं, क्योंकि चना और मटर काफ़ी ज़्यादा गर्म तासीर का होता है और यह भी आपके बॉडी में स्किन की समस्याओं को दोबारा बढ़ा देता है। अब तीसरा हम बात करते हैं हम फ्रूट्स में। अब देखिए फ्रूट्स में बहुत सारे फ्रूट्स हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि सारे फ्रूट्स एसिडिक होते हैं, अम्लीय, जो अम्ल वाले तासीर होती है ना हमारे बॉडी में, जो पित्त को बढ़ा देती हैं। जितने भी एसिडिक आहार होते हैं आपकी बॉडी में पित्त की मात्रा को बढ़ा दे देते हैं। लेकिन मैं आपको एक कॉमन रूप से मना करूँगा, जितने भी विटामिन सी वाले फ्रूट्स हैं, इसमें नींबू हो गया, संतरा हो गया, मौसमी हो गया, इनको आपको नहीं खाना है, या इमली या खटाई, इनको आपको बिल्कुल भी प्रयोग नहीं करना है, क्योंकि जितने भी सिट्रिक फ्रूट्स हैं, जितने भी आपके खट्टे वाले फल हैं, ये आपके बॉडी में गैस्ट्रिक एसिड को बढ़ा देते हैं और गैस्ट्रिक एसिड के बढ़ जाने से आपके बॉडी में बाइल जूस बढ़ जाता है और आपकी बॉडी पीएच लेवल से आपकी बॉडी घट जाती है और आपकी बॉडी में दोबारा स्किन की समस्याएं बढ़ जाती हैं। तो इसके अलावा आप देखो केला वगैरह खा सकते हो, है ना, या आप थोड़ा चीकू वगैरह खा सकते हो, लेकिन पपीता भी नहीं खाना, क्योंकि पपीता भी गर्म तासीर का होता है। तो आप एक दो आइटम फलों में केला और चीकू जिसे आप कहते हैं वो खा सकते हैं, बाकी जितने भी फ्रूट्स हैं वो आपको नहीं खाना है। अब आप सोचोगे कब तक नहीं खाने हैं, आपको मैं आपको बता दूं छः महीने तक आपको बिल्कुल नहीं खाना है, क्योंकि छः महीने में आपकी बॉडी बिल्कुल आपके बीमारी को ठीक कर लेती है और धीरे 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 आपको एक एक आइटम बिल्कुल धीरे धीरे शुरू कर देने हैं। आगे सारी बातें बताऊंगा कि आपको क्या क्या और खाना क्या नहीं खाना, पहले समझ लीजिए। अब बात करते हैं हम सब्जियों के बारे में। तो देखिए सब्जियों में बहुत सारी सब्जियां आती हैं मार्केट में, लेकिन आपको क्या क्या सब्जी नहीं खानी है सुनिए। देखो एक तो आपको गोभी नहीं खानी है, फूल गोभी हो गई या बंद गोभी हो गई, इन्हें खाने से भी आपके बॉडी में स्किन डिजीज बढ़ जाती है। दूसरा जो पत्तेदार वाली सब्जियां होती हैं, पत्तेदार में जैसे लाई का साग है या पालक का साग है, इन्हें आपको नहीं खाना है। या आपको जो बैगन है या जो अरबी आती है, इन्हें आपको नहीं खाना है, क्योंकि इन्हें खाने से आपके बॉडी में बाइल जूस बढ़ता है, स्किन की समस्याएं बढ़ जाती हैं। दूसरा जो और आइटम होते हैं, जैसे आपके टमाटर का प्रयोग नहीं करना है आपको, टमाटर खाने से भी आपको स्किन की समस्याएं बढ़ जाती हैं। सब्जियों में आपको केवल इतना ही ध्यान रखना है कि जो जो चीज़ें आपको गैस बना रही हैं, जिन चीज़ों की मैंने मना की है, जैसे छोले भी हो गए आपके, या जो मैदा से बने खाद्य पदार्थ होते हैं, क्योंकि मैदा वाली चीज़ें भी आप खाते हैं तो मैदा की चीज़ें खाने से अब आपके बॉडी में कॉन्स्टिपेशन बढ़ता है, टॉक्सिन्स बढ़ जाते हैं और आपका बाइल जूस बढ़ जाता है। तो आपको इतना भी ध्यान रखना है। अब बात करते हैं मसालों में, क्योंकि हर सब्जी में, हर चीज़ में मसाले आप डाल के सब्जी बनाते हैं। तो मसालों में आपको जितनी भी, चाहे वो पीपल हो गया, चाहे छोटी पीपल हो गई या बड़ी पीपल हो गई, या लौंग, काली मिर्च, इन्हें आपको बिल्कुल भी avoid करना है। चाहे वो दालचीनी हो गई, यानी जितने भी गरम मसाले हैं वो आपको प्रयोग नहीं करने हैं। चाहे वो इलायची, यानी इलायची, पीपल, काली मिर्च, लौंग, जायफल, दालचीनी, इनका आपको प्रयोग नहीं करना है। बाकी आप देखिए, आप मिर्च खा सकते हैं, जैसे लाल मिर्च कहते हैं, कम मात्रा में धनिया खा सकते हैं, जीरा खा सकते हैं, हल्दी खा सकते हैं, बाकी आप सभी चीज़ें खा सकते हैं, कोई इनसे कोई समस्या आपको नहीं बढ़ेगी। अब बात करते हैं हम तेल के बारे में, कौन सा तेल आपको प्रयोग करना है। तो आपको केवल सरसों का तेल प्रयोग करना है, वो भी आप अपने जो कच्ची घानी का तेल होता है सरसों का, उसे आपको प्रयोग करना है। आप देखोगे धीरे धीरे आपकी सारी बीमारियां स्किन की ठीक होती जाएंगी। थोड़ा हम आते हैं अनाज के बारे में। अब अनाज में सभी लोग रोटियां खाते हैं, तो आपको अनाज में जो पुराना अनाज आता है ना, चाहे वो आपका गेहूं हो या बाजरा खा रहे हैं या मकई खा रहे हैं, जैसे मक्का कहते हैं, तो आप पुराना अनाज खाएं, पुराना अनाज के आटे का प्रयोग करें। कभी भी नया जो अनाज आता है अब मार्केट में, उसका प्रयोग ना करें, क्योंकि पुराना अनाज आपको फ़ायदा करता है। नया अनाज खाने से आपको स्किन की बीमारियां बढ़ जाती हैं। और जो लोगों को एलर्जी है गेहूं खाने से, वो लोग बाजरा का और मकई का प्रयोग भी कर सकते हैं। इसके अलावा जितनी भी बाहर की चीज़ें हैं, जो पैकेट बंद वाली चीज़ें आती हैं, जैसे pizza, burger, idli, dosa, chowmein, pastry, जितनी भी सारी चीज़ें आती हैं, पैकेट बंद वाली चीज़ जितनी चीज़ें आती हैं, वो आपके शरीर में स्किन की बीमारियों को बढ़ा देती हैं। क्योंकि ये जितने भी फूड्स होते हैं वो फर्मेंटेड फूड होते हैं, चाहे वो ब्रेड हो गया, जलेबी हो गई, तो इनसे भी आपको avoid करना है। इन्हें खाने से भी आपको स्किन की समस्याएं बढ़ जाती हैं। आपको देखिए और भी लहसुन नहीं खाना, क्योंकि लहसुन भी बहुत ज़्यादा गर्म तासीर का होता है, तो इसका भी आपको विशेष ध्यान रखना है। बाकी जो चीज़ें आपको नुकसान करती हैं वो भी इन सभी चीज़ों में आप ऐड कर सकते हैं, और जो चीज़ें फ़ायदा करती हैं, अगर मैंने गलती से कोई एक चीज़ एक्स्ट्रा बता दी हो, अगर वो चीज़ आपको फ़ायदा करती है तो उस चीज़ को आप खा सकते हैं। इतना आपको थोड़ा ध्यान भी रखना है और ज़्यादा। अब आप सोचोगे सर आपने इतने आइटम हमें बता दिए कि हमने आपने फ्रूट्स भी सारे बंद करा दिए, आपने कुछ सब्जियां भी बंद करा दी, तो हमें जो विटामिन सी वाले आपने फ्रूट्स बताए हैं तो वो हमें कैसे मिलेंगे जी?
तो देखिए, ऐसी कोई भी सब्जी नहीं है, ऐसा कोई भी फ्रूट्स नहीं है जिसमें सारी विटामिन नहीं पाई जाती हैं। बस खासकर इतना होता है कि जैसे विटामिन सी वाले मैंने फ्रूट्स बताए हैं तो उनमें सबसे ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है। तो ऐसा नहीं है उसमें विटामिन और जो विटामिन वो नहीं पाई जाती, नहीं, उसमें विटामिन सी के अलावा विटामिन ए भी पाई जाती है, बी भी पाई जाती है, डी भी पाई जाती है, ई भी पाई जाती है, के भी पाई जाती है, सारी विटामिन पाई जाती हैं। लेकिन विटामिन सी जो फ्रूट्स बता रहा हूँ तो उसमें सबसे ज़्यादा प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। तो जो चीज़ें आप सब्जियाँ खाओगे और भी चीज़ें खाओगे उनमें सारी विटामिन पाई जाती हैं। तो आपको छः महीने इनको बंद रखना है। अब हमें आप ये भी सोचो कि हमें ये भी बताओ आपको क्या क्या खाना है। तो देखिए, इसके अलावा जो जो चीज़ें आपको फ़ायदा करती हैं वो आप खा सकते हैं। फ्रूट्स में आप केला खा सकते हैं, चीकू खा सकते हैं। सब्जियों में जो मैंने बैगन, अरबी और टमाटर के अलावा जो हरी पत्तेदार सब्जियां हैं, जैसे आपको पालक है या आपको थोड़ा जो जो लाया का साग है, है ना, या जो आपको मेथी है, इन्हें के अलावा जो भी सब्जियां हैं जो आपको सब्जियां फ़ायदा करती हैं, जैसे लौकी, तोरई, काशी फल है, टिंडे हो गए, है ना। आपको इसके अलावा और भी सब्जियां आती हैं मार्केट में, बहुत सारी सब्जियां आती हैं, जो आपको सब्जियां फ़ायदा करती हैं वो सब्जियां आप खा सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक करें, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।